हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे किचन में। आज हम आपके लिए लेके आए हैं वेजिटेबल्स से भरपूर बहुत ही हेल्दी और टेस्टी Snacks Recipe. वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
वेजिटेबल कटलेट बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ले लिया है आधा कप पोहा। यहाँ पर आप मोटा पतला किसी भी वैरायटी का पोहा यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले पोहे को हम एक बार अच्छी तरीके से वॉश करेंगे और वॉश करने के बाद हम इसको चार से पाँच मिनट के लिए सोक करके रखेंगे। तो यहाँ पर मैंने पोहे को ऑलरेडी वॉश करके रखा है और इस तरीके से नीचे एक बड़े बर्तन में मैंने पानी लिया है और उसके ऊपर स्ट्रेनर में मैंने वॉश करा हुआ पोहा रखा है। इससे हमारा पोहा अच्छी तरीके से सोक भी हो जाएगा और बहुत ज़्यादा सौगी भी नहीं होगा। तो हमारे पोहे को सोक होते हुए लगभग चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। आप देख ही सकते हैं कि इस तरीके से स्पून से मिक्स करने पर हमारा पोहा टूट रहा है। तो अब हमें इसे और ज़्यादा सोक करने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए कटलेट बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने ले लिया है एक बड़ा बोल और अब ये जो पोहा हमने सोक करके रखा था, इसको हम इसमें ट्रांसफ़र कर लेते हैं और अब इसको मसल मसल के अच्छी तरीके से हाथों से हम मैश कर लेते हैं। ये बिल्कुल मैश हो जाना चाहिए, इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं रहने चाहिए। तो आप देख ही सकते हैं हमारा पोहा कितनी अच्छी तरीके से मैश हो गया है, इसमें बाइंडिंग भी आने लग गई है। तो इस स्टेज पे मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक मीडियम साइज़ का बॉइल्ड आलू, इसको भी मैंने मैश करके लिया है। तो एक बार आलू और पोहे को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। आलू और पोहे को हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया तो चलिए फटाफट से कुछ वेजिटेबल्स भी ऐड कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ दो बड़े चम्मच बारीक चॉप करी हुई पत्ता गोभी या कैबेज, दो बड़े चम्मच बारीक चॉप करी हुई गाजर, थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्ची और दो बड़े चम्मच बारीक कटी हुई शिमला मिर्च या कैप्सिकम। साथ ही साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ बारीक कटी हुई अदरक। जो भी वेजिटेबल्स आपको पसंद हो वही वेजिटेबल्स आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। अगर आपको प्याज खाना पसंद है तो आप यहाँ पर प्याज भी ऐड कर सकते हैं। कटलेट्स को और ज़्यादा फ्लेवरफुल बनाने के लिए मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ एक छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स और स्वाद अनुसार नमक। सारी चीज़ों को हमने यहाँ पर ऐड कर लिया और इनको मिक्स करने से पहले मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो चलिए सारी चीज़ों को फटाफट से मिक्स कर लेते हैं। सारी चीज़ों को हमने अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया। हमारा डो बनके बिल्कुल तैयार है। तो चलिए कटलेट्स बनाना स्टार्ट करते हैं। कटलेट बनाना स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा कुकिंग ऑयल डालकर हम अपने हाथों को अच्छी तरीके से ग्रीस कर लेंगे और अब जितना छोटा या बड़ा कटलेट बनाना है उसी के अकॉर्डिंग हम अपने डो में से पोर्शन ले लेंगे। तो मैं यहाँ पर मीडियम साइज़ के कटलेट बना रही हूँ। तो अब हम इसको शेप देंगे। शेप आपकी चॉइस है, जो भी शेप आपको पसंद हो उसी शेप के कटलेट आप बना के यहाँ पर तैयार कर सकते हैं। मैं आज ओवल शेप के कटलेट बना रही हूँ। तो ये देखिए जिस तरीके से मैं शेप दे रही हूँ इसी तरीके से आपको इसको शेप देनी है। बिल्कुल ओवल शेप में हम इसको लेके आएंगे और फिर हल्का हल्का सा हम इसको बीच में से प्रेस करके प्रॉपर शेप दे देंगे।
तो ये देखिए, हमने अपने कटलेट को शेप दे के रेडी कर लिया। आपको जो भी शेप पसंद हो, आप उसी शेप में कटलेट्स को बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए बाकी के कटलेट्स को भी हम शेप दे के रेडी कर लेते हैं। तो ये लीजिए, हमने अपने सारे कटलेट्स को शेप दे के रेडी कर लिया। जितना मिक्स हमने तैयार करा था, उसमें से हमारे 10 कटलेट बनके तैयार हुए हैं। तो चलिए फटाफट से इनको फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पर हमने गैस का फ्लेम ऑन कर लिया है, गैस पे रख लिया एक पैन। आप चाहें तो कटलेट्स को फ्राई कर सकते हैं, बेक कर सकते हैं, लेकिन आज मैं कटलेट्स को शैलो फ्राई करने वाली हूँ। तो मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ लगभग तीन से चार बड़े चम्मच कुकिंग ऑयल। गैस का फ्लेम हम मीडियम कर लेते हैं और ऑयल को थोड़ा सा हीट होने देते हैं। ऑयल हमारा हीट हो चुका है तो गैस का फ्लेम हम कर देते हैं लो और ये जो कटलेट्स हमने रेडी करके रखे थे इनको हम पैन में सेट कर देते हैं। एक बार में जितने कटलेट्स आसानी से आ जाएँगे उतने ही कटलेट्स हम पैन में सेट करेंगे। कटलेट्स को हमने पैन में सेट कर दिया तो अब गैस का फ्लेम हम कर लेंगे लो टू मीडियम और इनको एक साइड से फ्राई होने में तकरीबन तीन से चार मिनट का समय लगेगा तो इनको फ्राई होने देते हैं और बीच-बीच में हम इनको चेक करते रहेंगे। हमारे कटलेट्स को कुक होते हुए तकरीबन तीन से चार मिनट हो चुके हैं। मैंने इनको चेक कर लिया है, ये नीचे से अच्छी तरीके से सिक चुके हैं। तो चलिए हम इनको दूसरी साइड के लिए फ्लिप कर देते हैं और आप देख ही सकते हैं कि इस साइड से इनका कितना अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आया है। तो इसी तरीके से दूसरी साइड से भी हम इनको गोल्डन ब्राउन होने तक कुक कर लेते हैं। तो कटलेट को हम एक बार पलट के चेक कर लेते हैं और आप देख ही सकते हैं ये नीचे से भी कितनी अच्छी तरीके से सिक चुका है, कितना अच्छा कलर आया है इसका। मैंने बाकी कटलेट्स भी चेक कर लिए हैं, हमारे सारे कटलेट्स अच्छी तरीके से सिक चुके हैं। तो गैस का फ्लेम हम कर देते हैं लो और अपने कटलेट्स को हम निकाल लेते हैं एक प्लेट पे। तो ये लीजिए, हमारे एक बैच के Poha cutlet बिल्कुल रेडी हैं। तो इसी तरीके से हम अपने दूसरे बैच के कटलेट्स को भी शैलो फ्राई कर लेते हैं। हमारे पैन में ऑलरेडी काफ़ी ऑयल बचा हुआ है तो हमें और ऑयल ऐड करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इसी ऑयल में हम अपने बाकी के कटलेट्स को भी फ्राई कर लेंगे। तो ये लीजिए, हमारे सुपर टेस्टी और हेल्दी Poha cutlet बनके एकदम तैयार हैं। तो अब जब भी आपका कुछ अच्छा खाने का मन हो तो आप ये Poha cutlet की रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए एक कटलेट तोड़ के मैं आपको इसका टेक्सचर अंदर से दिखाती हूँ। आप देख ही सकते हैं कि ये ऊपर से कितने crispy और अंदर से कितने सॉफ्ट बन के तैयार हुए हैं। तो आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और अपने एक्सपीरियंसेस मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।